नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो बाजार का सबसे बड़ा हाथी जिसका नाम है HDFC bank limited. इसको क्यों हाथी बोलते हैं सबसे बड़ा? आपको पता है HDFcbank सबसे बड़ा बैंक है बैंकिंग सेक्टर में, और बैंकिंग सेक्टर का कंट्रीब्यूशन निफ्टी फिफ्टी में पता है सबसे ज़्यादा है। अगर HDFcbank में कुछ हो जाता है तो पूरा निफ्टी फिफ्टी गिर सकता है। तो आज इसके दिन क्वार्टर थ्री के रिजल्ट डिक्लेयर हुए, तो चले एग्जैक्टली देख लेते हैं रिजल्ट क्या है। एक बार इसके जो लाइफ टाइम के रिटर्न है देख लेते हैं। लगभग इसने लाइफ टाइम में रिटर्न दिया अपने शेयर होल्डर को लगभग सत्ताईस हज़ार परसेंटेज के रिटर्न दिया। मतलब सोच सकते हैं कितना बड़ा multibaggerstock बन चुका है, और चार्ट चार्ट पैटर्न भी पूरा डिसेंट है, लेफ्ट टू राइट है। तो चलिए देख लेते हैं एग्जैक्टली रिजल्ट क्या है। हमने जो फाइल ओपन की है बीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट से, यहाँ पे पीडीएफ फाइल ओपन की है, तो क्वार्टरली रिजल्ट पढ़ने की कोशिश करते हैं। जो भी आंकड़े करोड़ एंड लैक्स में है, ये जो आपको कॉलम दिख रहा है इस बार का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है। ये जो कॉलम है पिछली बार क्वार्टर टू का रिजल्ट है। ये जो कॉलम दिख रहा है पिछले साल का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है, ईयर टू ईयर। तो चलिए रिजल्ट को पढ़ते हैं। यहाँ पे जो आंकड़े पूरे करोड़ में तो पढ़ने के लिए थोड़ी मुश्किल होगी। यहाँ पे इनको टोटल इनकम हो रहा है HDFcbank को पूरा जो बिजनेस से मिला के पिछले साल हुआ था लगभग थर्टी सेवन लाख करोड़, और जो पिछले क्वार्टर में लगभग दिख रहा है थर्टी एक लाख करोड़, और इस क्वार्टर में लगभग फोर्टी लाख करोड़, मतलब thirty seven, thirty eight, forty, मतलब ये क्वार्टर टू क्वार्टर तो जंप दिख रहे हैं, लेकिन ईयर टू ईयर भी यहाँ पे जंप जंप दिख रही है HDFcbank में। मतलब एक अच्छा साइन है नेट प्रॉफिट में, तो उनका जो प्रॉफिट अच्छा दिख रहा है। तो चलिए एक देख लेते हैं कि कितने खर्चे किए। ऐसा नहीं हो जाए कि प्रॉफिट तो बढ़ रहा है लेकिन खर्चे भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तो बैंक मतलब लॉस में जा सकती है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं टोटल खर्चा कितना किया HDFcbank ने, टोटल एक्सपेंडिचर लिखा है। तो पिछले साल किया था, पिछले साल के दिसंबर महीने में लगभग बाईस लाख करोड़ के आसपास था। पिछले क्वार्टर में लगभग वही सेम ही दिख रहा है बाईस लाख करोड़ के आसपास। उसके बाद इस क्वार्टर में दिख रहा है तेईस लाख करोड़ बैक, मतलब इतना कुछ ज़्यादा खर्चा नहीं किया, फ्लैट ही परफॉर्मेंस दिख रहा है। देखिए HDFcbank बहुत ही बड़ी बैंक है तो उनके खर्चे भी बहुत ही बड़े रहते हैं। ये तो हो गया खर्चे के बारे में। तो अभी हमको देखना है टोटल इनकम माइनस खर्चा जो करना है, टोटल इनकम माइनस एक्सपेंडिचर करते हैं तो कितना एग्जैक्टली HDFcbank के पास कितना पैसा बचता है, मतलब टोटल टैक्सेस एक्सपेंसेस पूरा पूरा देखिए HDFcbank के पास कितना नेट प्रॉफिट बच रहा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं net profit for the period लिखा है, यहाँ पे लिखा है। यहाँ पे जो पिछले साल जो दिसंबर में हुआ था क्वार्टर थ्री में लगभग एटी सेवन थाउजेंड के पास आसपास है। उसके बाद यहाँ पे दिख रहा है लगभग जो पिछले क्वार्टर में एटी एट के पास है। आ, उसके बाद इस क्वार्टर में जो हुआ है लगभग एक लाख तीन हज़ार करोड़ के आसपास है। मतलब जो भी है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ईयर टू ईयर ईयर बहुत ही अच्छी जंप है, क्वार्टर टू क्वार्टर भी बहुत ही अच्छी जंप है। मतलब देख सकते हैं एटी सेवन है, एटी एट है, वन जीरो थ्री, मतलब जहाँ पे भी देखें ईयर टू ईयर और क्वार्टर टू क्वार्टर बहुत ही अच्छी जंप है HDFcbank में। ये तो हो गया नेट प्रॉफिट अभी कम जो बैंक को हो गया, ये तो हो गया नेट प्रॉफिट के बारे में। तो एनपीए भी देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है बैंकिंग सेक्टर में। तो चले देख लेते हैं एनपीए बढ़े कि कम हुए।
यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नेट एनपीए करके लिखा है। देखिए एनपीए मतलब क्या रहता है, एनपीए मतलब फॉर द एग्जांपल आपने किसी को पैसा दिया है एक हज़ार रुपये और आपको लगता है कि वो पैसा वापस आपको कभी मिलने ही वाला नहीं, तो बैंक क्या करती है उसको जो पैसे को एनपीए में डालती है। मतलब बैंक कंसिडर करती है कि आगे जाके एनपीए अपने को जो पैसा है वापस नहीं मिलने वाला है, लेकिन ये कभी भी सेबी को दिखाना पड़ता है। देखिए येस बैंक में प्रॉब्लम क्या होता, उन्होंने एनपीए पूरे छुपा दिए थे, उसकी वजह से यंग बैंक की हालत आपने देखा रहेगा। जिस दिन एनपीए टोटल एक्चुअल एनपीए कितने वो सामने आए तो येस बैंक का स्टॉक आपको देखा रहेगा चार सौ रुपये से लगभग पाँच रुपये पे आया था दो ही महीने में। मतलब एनपीए दिखाना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, जितने ज़्यादा एनपीए रहेंगे ना बैंक के लिए बहुत ही खतरा रहता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एनपीए का यहाँ पे लिखा है, सॉरी यहाँ पे थोड़ा हाईलाइट करता हूँ। यहाँ पे एनपीए पिछले साल के जो दिसंबर क्वार्टर थ्री में एनपीए थे लगभग एट्टी एट थाउजेंड के आसपास थे, तो वापस से एनपीए बढ़ गए पिछले क्वार्टर में। यहाँ पे लगभग one lakh sixty three thousand और अभी एनपीए दिख रहे हैं वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। मतलब देखिए एनपीए क्यों बढ़ रहा है अभी आपको पता है कोविड का टाइम है, लोगों के पास जॉब नहीं है, ईएमआई देने के लिए पैसा नहीं है। उसके बाद क्या होता है एनपीए का पैसा ज़्यादा बढ़ता रहता है और अभी तो फिलहाल फाइनेंस सेक्टर आपको पता है पूरा स्ट्रगल कर रहा है। तो उसकी रीज़न वही है कि कोविड की वजह से बहुत सारे लोगों के बैंड बजे, बहुत सारे कंपनियाँ हैं जो वापस कर्जा देने में सफल नहीं हो रही पा रही बैंकिंग के, तो इसकी वजह से एनपीए ज़्यादा बढ़ रही है। लेकिन HDFC bank बहुत ही बड़ी बैंक है, ज़्यादा कुछ असर नहीं होता इसे बैंक पे। ये तो होगा एनपीए के बारे में। देखिए अगर आपको क्वार्टरली रिजल्ट पढ़ने में मुश्किल हो रहा है तो सीधा जाके आप ईपीएस दे सकते हैं। ईपीएस से आप अंदाज़ा बांध सकते हैं कि बैंक या फिर कोई भी सेक्टर हो, कोई भी कंपनी हो, उसको फ़ायदा हो रहा है कि नहीं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ईपीएस करके एक ऑप्शन रहता है, यहाँ पे लिखा है ईपीएस है, तो सीधा देखने का पिछले साल ईपीएस था लगभग 15 था, पिछले क्वार्टर में जो ईपीएस है 15.9 थे, इस क्वार्टर में ईपीएस है 18.9। मतलब ईपीएस में ईयर टू ईयर ग्रोथ है, क्वार्टर टू क्वार्टर भी बहुत ही अच्छी ग्रोथ है। मतलब HDFC bank को बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है। तो आप आगे जाके इस बैंक में ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हैं क्योंकि बहुत ही सेफ बैंक है। तो अगर आपको वीडियो और जो न्यूज़ अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं।